आज सब वीडियो करते हैं हम मैप के लेर्णिंग वीडियो के साथ और आज की वीडियो में हम सीखेंगे अगर आपके पास त्री और उससे ज्यादा इंटीजर्स किये हुए हैं तो आप उनका एडिशन और सब्स्ट्रक्शन कैसे करेंगे अप जो सवाल है नेच्ट वीडियो में हम उसको कॉम्लेट करते हैं तो आज की वीडियो में क्या करेंगे अगर आप उसको स्क्रीस करते हैं इसके related जो chapter है वो है exercise 3.4 हम इसको complete करते हैं और साथ में आपको concept जो है वो clear हो जाएंगे कि कैसे आपको यह solve करना है तो हम class 6 exercise 3.4 पहला number है सवाल है इसमें 6-9 plus 4 आपको यह solve करना है find the value of तो आप इसको कैसे solve पर होगे 6-9 plus 4 तो हम क्या करेंगे 6 plus 4 minus 9 plus plus 1 side ले लेंगे minus 1 side हो जाएगा 6 plus 4 10 minus 9 equal to 1 यह हमारा answer हो जाएगा ठीक है next सवाल है आपका minus 5 minus minus 3 plus 2 अगर इससे सवाल है तो आप क्या से solve करोगे सबसे पहले यह हो गया minus 5 ओके minus minus क्या होता है minus minus होता है plus plus 3 plus 2 अब हम इसको कैसे solve करेंगे minus 5 3 और 2 अगर हम plus करते हैं तो क्या हो जाएगा यह plus 5 हो जाएगा यहाँ यहाँ पर क्या है minus 5 यहाँ पर क्या है plus 5 अपाजिट साइं यह हो जाएगा 0 ऑके जुक तो हम क्या करेंगे, यह cut हो जाएगा, तो यह हमारा अंतर हो जाएगा Next में है, third number में, 7 plus minus 5 plus minus 6 अब यहां पर देखिए, इसी तरह से सवाल है, 7 plus minus minus 5 plus minus minus 6 इस तरह का सवाल है तो आप क्या करोगे 7 minus 5 minus 6 तो हम क्या करेंगे minus 5 plus 6 जब हम bracket लेते हैं तो क्या होता है कि bracket के अंदर अगर minus dollar sign है तो वो plus में change हो जाता है plus dollar sign हो है वो minus में change हो जाता है यहाँ पर दुरह तरह minus minus था हमने minus common ले लिया और 5 minus change हो गे plus में 6 अगर हम इसको bracket से हटाते हैं तो क्या हो जाएगा यहाँ पर plus होता है कुछ भी नहीं है तो plus है तो minus plus minus minus 5 फिर यहाँ पर minus plus minus 6 तो हमें यहीं मिलेगा वापस से हमें यहाँ पर देखिए बगर करके solve बगर के दिखाते हैं आपको तो clear हो जाएगा 7 minus 5 plus 6 अगर हम इसको bracket से हटाते हैं तो क्या हो जाएगा देखिए 7 brackets हटाएगे minus 5 आजाएगा अब यहाँ पर plus है यहाँ पर minus है तो plus minus minus 6 यह इसके बड़ाबर आ गया है तो आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पर यह sign किस तरह से change होता है तो हम इसको अब continue करते हैं 7 minus 5 plus 6 क्या होता है 11 होता है minus 11 तो उसके बाद क्या होगा minus sign हमने side में ले लिया 11 okay minus 7 equal to क्या हो जाएगा minus 2 11 से 7 जाएगा तो कित्ता बचेगा sorry 4 okay minus 4 जो है वो हमारा answer हो जाएगा okay next हम second solve करते हैं इसमें एक या दो रह गया है वो आप solve करना next है यहाँ पर second में है वही है evaluate the following है पर यहाँ पर big numbers है तो हम इसको start करते हैं second का one है minus 77 plus minus 84 plus 380 यह सवाल है हम इसको कैसे solve करेंगे अब यहाँ पर minus 77 plus minus 84 plus 380 यह हम क्या करेंगे यह क्या हो जाएगा 7 और 4 11 की 1 और 8 और 7 की होता है 15 होता है 1 16 हो जाएगा plus 318 तो अब यह क्या हो जाएगा minus 161 plus 318 तो हम क्या करेंगे अब हम इसको अब यह क्या हो जाएगा 318 minus 161 अब 8 से 1 जाएगा तो क्या हो जाएगा 8 से कर हम 1 को minus करते हैं then 7 11 से 6 5 और अब यह 3 से 2 रह गया 157 जो है इसका अब जो सवाल है next video में हम उसको complete करते हैं 3 और 4 तक तक आप इसकी practice करना और इसकी जो concepts है वह अगर आप practice करोगे तो आपको clear हो जाएगे next video मिलते हैं तक तक लिए thank you and have a nice day करते हैं करते हैं